शरणम गच्छामी संगम शरणम इस भावना क्रम के ग्रंध को आप गंफीर्था से देखें तो यह आपके लिए उप्योगी है अब इसके बाद जैसी कि यह 21 सदी है और जैसा कि मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि हम 22 सदी के बौद्ध हैं तो 21 सदी के बौद्ध बनने के लिए केवल पूजा पाठ करना या प्रार्थना करना ही सिमित नहीं रखते हुए आधार क्या है? मार्ग क्या है? परणाम क्या होगा? फल क्या होगा? इसलिए दर्शन और सिधान्त के विशे में जानना बहुत जरूरी है क्योंकि अभ्यास करते हुए मैं आपसे ये कहा करता हूँ कि जानकारी के माध्यम से आस्था उत्पन करना जाना जरूरी है इसलिए जानकारी के साथ ली गई श्रद्धा एक प्रमारिक श्रद्धा होती है एक आत्म विश्वास वाली श्रद्धा होती है हमें केवल रीती रिवास की परंपरा पर नहीं रगना चाहिए हमें एक ब्रहम्मणिक तौर पर एक वजह के साथ हमारे में जो श्रद्धा है वो श्रद्धा रखनी चाहिए आज संसार भर में हम देख सकते हैं कि किसी भी धर्म में करने को तो हम पूजा पाठ करते हैं लेकिन पूरे 24 घंटे में जो जीवन हम गुजारते हैं उसमें हमारे चाल चलन क्या धर्म के अनुरूप हैं वो एक देखने वाली बात है बहुत बार धर्म के बाब जूद हमारा चाल चलन आच्रन ही धर्म के अनुरूप नहीं होता इसलिए हमें तहे दिल से आस्था के प्रती जानकारी लेनी बहुत जरूरी है केबल धर्म का नाम लेकर ग्यान रूपी श्रद्धा ना हो तो उससे हम देखते हैं कि जीवन में जूट बोलना किसी को धोगा देना या किसी को सताना ये किस वजह से हो रहा है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमें धर्म में ग्यान रूपी श्रद्धा की जानकारी नहीं है इसलिए धर्म को एक रीती रिवास तक ही सीमित ना रखते हुए और अपने मन को राग, ग्लेश, दोईश, मुह, लालच पर ना छोड़ते हुए हमें 21 सदी का बौध बनना है तो 21 सदी के बौध जानकारी लेकर ही श्रद्धा उत्पन्न करें और उस धर्म के प्रतियास्था रखें या ना रखें ये आपका निजी फैसला है लेकिन अगर आप धर्म के प्रती श्रद्धा रखते हैं तो वो श्रद्धा जानकारी लेकर ही रखनी चाहिए भगवान बुद्ध ने भी सूत्र में कहा कि मैंने आपको धर्म का मार्ग दिखाया उस मार्ग पर चलकर मोक्ष प्राप्त होना या ना होना धर्म से छुटकारा मिलना या ना मिलना ये आप पन निर्भर करता है इसी तरद एक और सुत्र में कहा गया कि भगवान बुद्ध में जो ज्ञान है वो किसी को नहीं दे सकते जिस तरह जल में नौनी से पाप मुक्त नहीं हो सकते बुद्ध ने हमें धर्म दर्शन दिखाए हैं उस धर्म दर्शन पर चलते हुए मोक्ष मिलना या ना मिलना ये स्वयम पर निर्भर है इसलिए भगवान बुद्ध के बताई हुए मार्ग दर्शन की सही जानकारी लेते हुए किन चीज़ों को अपनाना चाहिए और वो कौन सी चीज़े हैं जिनका त्याग करना चाहिए इसका ध्यान रखना है एक बार अम्रिट्चर में एक सूफी प्रफेसर ने संबेलन में हुई बाचीत के द्वरान बताया कि संसार भर्म में जितने भी धर्म है ये सभी धर्म तीन प्रशन पर विराजमान है पहला प्रशन आत्मा है या नही अर्थात व्यक्ति है या नही दूसरा प्रशन ये कि व्यक्ति के शुरुवात रख सकते हैं या नही तीसरा प्रशन ये कि उसका अंत है या नही तो संसार में जितने भी धर्म है वो इनी और बौद धर्म को छोड़ कर जितने भी धर्म हैं चाहे वो इसाई हो इसलाम हो हिंदू हो या जैन सभी धर्म में ये विश्वास है कि आत्मा है लेकिन बौद धर्म की दर्शन द्रिस्टी हो या सिधान्त द्रिस्टी दर्शन द्रिस्टी से ऐसा माना जाता है कि आत्मा तीनों विश्वयों से नहीं है ये तीन प्रमाण क्या है पहला आत्मा हमेशा बनी रहती है कभी नश्वर नहीं होता ऐसा नहीं है दूसरा विश्वय ये कि वो अकेला है ऐसा भी नहीं है तीसरा जो अपनी आजादी के को जोड़ कर तांगा बनाया जाता है उसी तरह हमारा व्यक्तित्व और मैं जो हिस्से होते हैं उन सब को जोड़ लेते हैं और हम बनते हैं हम उसे उसी तरह से पहचानते हैं जैसे हमने उसे जोड़ा होता है तो इसलिए संस्कार रूपी या संस्कृत वाले कई कर्म और क跟我 में वो उस पर हुक्म चलाते हैं ऐसा हम देख सकते हैं कियने जाफ यह कि मैं व्यक्ति या आत्म है उस शरीर के या रू के भीतर भी नहीं है इसलिए मैं चैप आप दो आरखे गए हैं वह हमारे मन के दो दो आ पहले प्रशन पर ये जब आवाता है दूसरा विश्य जो है वो ये है कि मैं या व्यक्ति की कोई शुरुवात है या नहीं जो इसाई धर्म है जो ईश्वर में विश्वा सकते हैं उसमें जिस तरह से भगवान को एक पिता के रूप में देखते हैं तो बहुत अच्छी बात है उसमें भी एक विश्श ताहिल उनको पिता के रूप में देखने से वो भगवान को अपने बहुत नस्दीक अनुभव करते हैं तो इस तरह से भगवान या ईश्वर को नस्दीक अनुभव करने से मन में मैतरी, करुणा, सेहनशीलता, शिरपालन की अभ्यास करने में जो सफलता मिलती है वो आती है तो ये अच्छी बात है और जब इसी के साथ अभ्यास करते हैं तो बड़ी ही खुशी और उमंग के साथ अभ्यास करते हैं मन में एक आत्म विश्वास मिलता है, हिम्मत मिलती है, होसला मिलता है, तो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन जहां तक बौद धर्म की बात है, तो जैसा की बहले ही कहा गया है, कि मैं ये व्यक्ति अपने पर आजादी के साथ नहीं है, बना रहता है, ऐसा भी नहीं है, भी नहीं है, कि उमंग या व्यक्ति बना रहता है, वो अपनी आजादी के साथ भी नहीं है, अकेला भी नहीं है, ऐसा जब मानते हैं तो उसके भी अपनी एक वजा है, जैसे कि तिब्बत में तिब्बती बौद धर्म की जो परंपरा है, उसमें चार सिधानतवाद हैं, तो इन चार सिधानतवादी में से हम जब अध्यन करते हैं, तो ये चीजें आप समझ सकते हैं, कि भारतिय आचार धर्म कीर्थी के गरंथ या प्रमाण हैं, तो उसमें भी ऐसा कहा गया है, कि विज्ञान जो है, यानि कि मन विज्ञान, मन जिसके देखने की एक दृस्टी है, शमता है, दो चीजें संसार में हैं, एक विज्ञान वाली चीज और दूसरी जो विज्ञान नहीं है, जो केवल एक वस्तू है, सामान है, तो इन दो चीजों को अगर हम देखें, तो कोई भी वस्तू जो बाहर की है, उसके कर्म या कारण कभी विज्ञान नहीं बन सकते है तो विज्ञान जो है वो पहला विज्ञान दूसरा विज्ञान ऐसे सभी विज्ञान मिलकर एक कर्म और कारण बनते हैं तो इसलिए बाहर की वस्तु के कर्म या कारण जो सही तरीके से देखा जाए तो फिर वो विज्ञान किसी विज्ञान को उसके कर्म और कारण के रूप में रखना ये दिक्कत है इसलिए पहला विज्ञान जो होता है उससे आने वाले जो विज्ञान होते हैं एक तरह से उनका जन्म होता है उससे वो चलता है इसलिए दूसरे प्रश्न के उत्तर के रूप में ये होता है अब आया Τीसरा प्रश्न वो ये है कि अंत है या नहीं व्यक्ति या विज्ञान का अंत है या नहीं तो जैसा कि बौद धर्म में सबसे पहला जो सिध्धान्त वाद है विग्यानवादी वो चित्मात्र है तो चित्मात्र में ही केवल ये उधारन बताया जाता है जैसे कि आप दीप जलाते हैं तो दीप जब बुछ जाता है तो वहीं खत्म हो जाता है विग्यान को भी वो इसी तरह रखते हैं और इस तरह के उधारन देते हैं तो विज्ञानवादी के अलावा जो दूसरे सिध्धान्तवादी हैं, वो इस तरह से बात नहीं करते हैं, वो इस बात को और भी आगे ले जाते हैं, जिस तरह से पहले कहा गया कि दो चीजें उधारन के तौर पर वो दो चीजें एक दूसरे के पक्ष में दूसरा जो की पहले के विपक्ष में तो वो पक्ष विपक्ष जो यहीं एक दूसरे के साथ नहीं दिख सकते पक्ष और विफक्ष कभी भी एक दूसरे के कर्म और कारण भी नहीं बन सकते तो इसलिए हमें बिग्यान के कर्म और कारण या मन के कर्म और कारण जो की मन से ही रखना पड़ेगा बहार भी उसी तरहा रखना पड़ेगा तो कहने कारती यह है कि जब तक हम किसी भी चीज़ को अनुभाव नहीं करेंगे तब तक हम किसी भी विशय को सही तरीके से नहीं समझ पाएंगे इसे केवल एक कथनी तक ही सीमित ना रखें अगर किसी कथनी पर ही हम चलते रहे, किसी की बातों में ही आते रहे और किसी के कही हुई बातों पर ही यकीन करते रहे तो फिर मन में एक जूट आता है जिससे दिक्कत होती है हम भटक जाते हैं इसलिए हम ये कह सकते हैं कि विज्ञान एक कभी ना खत्म होने वाली चीज है इसलिए जब विज्ञान खत्म नहीं होता तो मैं ये व्यक्ती भी खत्म होने वाली चीज नहीं है ऐसा माना जा सकता है इसलिए इस माध्यम से हम और आप विचार करें सभी धर्मों को हम सिध्धान्त के रूप में देख सकते हैं कुछ धर्म ऐसे हैं जो स्थानिय हैं जैसे गाउं के धर्म होते हैं जैसे कि देवी देवताओं की पूजा करना, इस्ट देवताओं की पूजा करना, लेकिन अभी हम इस विशय में बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम धर्म दर्शन और सिधान्त की बात कर रहे हैं, जहां तक धर्म और सिधान्त की बात है, तो मानने वाले धर्मों में संसार में द एश्वर के द्वारा रचा गया है तो जिस तरह से जैसे संख्यावादी जैन धर्म में भी या फिर बौद धर्म में भी इस तरह से हमें एक बात करते हैं तो कुल मिलाकर हमें उतरना जो है हमारा लक्ष जो है वो अभ्यास करने पर ही होना चाहिए और जहां तक अभ्यास करने की बात है तो उसमें जैसे प्रेम की बात है या फिर जब मुश्किलें आती है जीवन में तो ऐसे में बरदाश करने की बात होती है होसला रखने की बात होती है या फिर अपने आपको संभालने के लिए शीर पालन के बात होती है जैसे कि दस अशुब कर्मों के बारे में बताया जाता है दस अशुब कर्म जैसे कि शरीर से तीन, वानी से चार और मन से तीन, कुल मिला कर दस तो ये दस अशुब कर्मों को छोड़ना तकरीवन सभी धर्मूज में एक जैसा है शायद मिथ्या दृस्टी कोण आखिर में अपने अपने हो सकते हैं भगवान बौध के धर्म में भी हमारा जो चार सिधान्तवादी है वो माध्मिक वाले धर्मों को अपने सुभाब से शुन्य है ऐसा मानते हैं तो ऐसा माना जाए तो वो गलत दिस्टी कोण होता है शायद ऐसा भी रखा जाता है कि जो दस अशुभकर्म मिथ्या दिस्टी कोण है वो श्रद्धा ना रखना आदी पर रखे जाएं तो वो दूसरी बात हुई तो जैसे भी हुआ कि संसार में जितने धवी धर्म में हैं सभी धर्म, दर्शन और सिधान्त उनके अपने अपने हैं और उन्ही धर्मों और सिधान्तों ने भी संसार को अदीत में संभाला अभी भी संभाल रहे हैं और आगे भी संभालेंगे तो सभी धर्मों के प्रती हमारे मन में आदर की भावना होनी चाहिए और फिर आखिर में धर्मों के अपनी जो अन्याई है वो अभ्यास करते है सभी अपनी अपनी सोच के होते हैं अपने अपने सभाप के होते हैं अपने अपने अनभव सब के होते हैं तो हिसाब से सिध्धान्त चाहिए होते हैं, थोड़ा बहुत धर्मू में जहां तक सिध्धान्त और दर्शन की बात है, तो उसमें मिलना ना मिलना, सहमत होना या ना होना, एक ही विचार का होना ना होना, ये तो सभाविक है, ये अपने मन में बदलाव लाने का एक तरीका ह मेरे कई ऐसे मित्र हैं जिन्हें मैं जानता हूं उन्होंने अपना पूरा जीवन दूसरों के लिए समर्पित कर दिया तो बहुत बड़ी बात है बहुत हैरानी की बात है हमें ऐसे लोगों के प्रती आदर स्वभाव रखना चाहिए बहुत बार ऐसा होता है कि अगर ऐसा मान लिया जाए कि ये संसार जिसे बौद धर्म में कहा गया है कि इसे इश्वरदरा रचा नहीं गया तो अगर हम इस बात को माने तो फिर सब के अपने अपने दिश्टी कोड होते हैं अपने अपने स्वभाव होते हैं अपने अपने कर्म होते हैं तो वो सही नहीं बैठता ब बौद धर्म में ये स्वाइम पर ही निर्भर है जब हम ये बात करते हैं तो शायद आगर हम उसका सही अर्थ ना निकालें तो शायद गलत भी इस्तिमाल कर लें इसलिए दर्शन, सिध्धान्त और दस्टी कूण ये सभी में होना चाहिए और उस दस्टी कूण के आधार पर कभी भी बे दभाव नहीं होना चाहिए हम बौद नालंदा परंपरा से हैं तिब्बत के बौद धर्म के दर्शन और सिध्धान्त की जो बात है तो वो अलग-अलग तरीके से होना सभाविक है सब के एक जैसे विचार और अनुभव नहीं होते हैं इसलिए मिसाल के तोर प बौद धर्म में भी जैसे विद्ञानवादी चित्मात्रा हैं चित्मात्रा में भी कई तरह की शाखाये होती हैं उसी तरह के एक तरह की तरह से नहीं होते सब के एक अभ्यास नहीं होते लेकिन जितने भी सद्धान्तवादी होते हैं उन सब के लक्ष एक होते है सोच, विचार और दिस्टी कोड में अलग-अलग होना कोई बड़ी बात नहीं और ये स्वभाविक भी है इसलिए स्वभाविक और संभाविक को मानते हुए किसी एक पर विश्वास करना ये गलत है जैसे कि बुद्ध के गरंतों में भी ये कहा गया कि पांच हमारे विज्ञान है जो हमारे पांच भोजन है जो ये भोजन चकता है उसे व्यक्ति कहा गया है उसी तरह से किसी एक चीज को मानना या ना मानना एक तरहा से सीधा एक दम से जचता हुआ कुछ लोगों को घुमा फिरा कर एक तरीके से लोगों को सीधा ऐसा बुद्धु के वचनों में भी एक तरीका बताया गया क्योंकि सबका एक दृस्टी कोड नहीं है हमारे समक्ष जब ये प्रशन उड़ता है कि अलग-अलग दृस्टी कोड है तो फिर ऐसे में हमें ये सोचना चाहिए कि सबका एक दृस्टी कोड नहीं हो सकता क्या अपनी अपनी सोच होती है तो सोच के हिसाब से उपाय के तौर पर वो रखे गए हैं इसलिए संसार में सभी धर्मों के प्रती हमारे मन में आदर होना चाहिए क्योंकि स्वयम के प्रती हमारा धर्म शिष्ट है इसलिए स्वयम को सोच कर ये कहा जाए कि हमारा धर्म सर्विस्टेस्ट है ये कहा जाए तो ये गलत होगा इसलिए सभी धर्म के प्रती आदर और श्रद्धा रखें आदर और श्रद्धा में फर्क रखें श्रद्धा जो है वो अपने धर्म के प्रती करें आदर जो है वो दूसरों के धर्म के प्रती रखें भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वान के बाद बौद धर्म की जितने भी महापुरुश आए उन महापुरशों ने बुद्ध की वचन की अधार पर राचनाएं की हैं उन राचनाओं के बाद शास्त्रों का अध्यन करने के लिए केंद्र इस्थापित हुआ था बुद्ध के समय में अध्यन करने के लिए ऐसे केंद्र और पाटचालाई नहीं थी लेकिन उसके बाद अध्यन के लिए केंद्र बनाए गये और जैसे सबसे पहले तक्ष शिला केंद्र बनाया गया उसमें जैसे की वासु देव बाधी और विज्ञान बाधी है इस तरह से बौद धर्म के अध्यन करने के लिए शुरुवात की गई थी उसके बाद नालंदा से आचार नागारजुन और ये बौध धर्म के सबसे बड़े विद्वान सिद्ध हुए उसके बाद विक्रम शिला आदी और ओहिर या फिर साथवी और आठवी सदी में तिबबत के बौध धर्म के प्रचार की शुरुबात हुई वहां के धर्म राजान के प्रार्थना पर जैसे शांत रक्षित पधारे तिबबत में और उनके सहयोग देने के लिए गुरु परमसंबव और विशेशकर यहां इस वक्त कहने के बाद आचार शांत रक्षित द्वारा बौध धर्म के दर्चन के एक जो ग्रंत हैं उसकी रचना करने की और उसी तरह से जो भिक्षो किया जो सन्यास लेने वाले लोग थे उनको आदी और बुद्ध के वचनों और शास्त्रों को अनवाद करने आदी पर भी उन्होंने विशेश कर अपना कर्तव विकापालन किया और जहां तक भीतर और बहार के भूत प्रेत विग्न हैं उन्हें धूर करने के लिए गुरुपरमसभव आचार की क्रपा रही आचार परमसभव और गुरुपरमसभव द्वारा राजा मंत्री केवल कुछ विशिष्ट लोगों को ही तंतर ग्यान और बज्ज ग्यान के प्रवचन दिये गए थे मोटे तोर पर देखें तो सन्यास लेनी की विधी से लेकर मादमिक दर्शन उस पर आचार शांत रक्षित की बहुत बड़ी क्रपा रही और उसी तरह से तिबबत के संपदाय में भी इन बातों का जिक्र किया जाता है जैसे कि जीनू पुछे लामा खातों के द्वारा ऐसा कहा गया है उन्होंने की हम तिबबती बड़े ही स्वभाकिशाली लोग हैं कि हमें भारत वर्षे से शांत रक्षित आदी के दर्चन हुए उनकी क्रपा से हामारा धर्म पूरे संपूर्ण तरिके से तिबबत में इस्था